स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग ये सुनकर आगे भेजते दूसरों को वायरल करते हैं, डाउनलोड करने के बाद फिर उनके चैनल पर री अपलोड करते हैं, उनको सबको कोविड बीमारी से बचा कर रख, रोज ऐसा करने को उनको बल दे, कृपा दे और सब कमाए लोगों का करके दे और सब बीमारियां भी ये लोगों की टिक कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे प्रचार करने को, आमीन। स्वागत आपको और आपका परिवार को यीशु मसीह के नाम से यूट्यूब लाइव पर। अब हम शुरू करेंगे। आज तारीख है दो और नौ महीना मार्च, साल है 2021। मैं मानता हूँ परमेश्वर का जैसा जो लोगों ने ये प्रचार पहला सुन लिया, पहले प्रचार जो लोगों ने सुन लिया, वो लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। माती ग्यारह अध्याय एक। जब यीशु अपने बारह चेलों को आज्ञा दे चुका तो वह उनकी उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। यूहन्ना ने बांदेगरा में मसीह के कामों का समाचार सुनकर अपने चेलों को उसके यहाँ पूछने भेजा कि क्या आने वाला तो तू ही है, ये काम ये हम दूसरे के या हम दूसरे की बात जोएं। अभी इधर यूहन्ना जो अंग्रेजी में जॉन बोलते हैं, जॉन द बैप्टिस्ट ये बपतिस्मा दे रहा था, ये यूहन्ना ये ये अभी आ, उनके चेले लोग यूहन्ना के, यीशु मसीह के नहीं, आ, उसके जो बपतिस्मा दे रहा था यूहन्ना, उसके चेले लोग भेज भेज दिया गया यीशु मसीह के पास।
यीशु ने उत्तर दिया कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वह सब जाकर यूहन्ना से कह दो कि अंधों देखते हैं और लंगड़े चलते फिरते हैं, कुड्डे शुद्ध काई जाते शुद्ध किया जाते हैं और बाहिरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है और ध्यान है वह जो मेरे कारण ठोकर ना खाए। जब वे वहां से चल दिया तो यीशु यूहन्ना के विषय में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखते गए थे? क्या हवा से हिलते हुए सराकंडे को? तो अभी इधर यीशु मसीह ने ये चेलों को यूहन्ना के थे उनको बोला कि ये सब चमत्कार, ये सब चंगाई लोगों को मिलती है। तो ये जाकर बोला यूहन्ना को कह दे कि सब तरह की चंगाई प्राप्त होती है, सब लोग चंगे हो जाते हैं। ये कभी भी पुराना करार में ये नहीं होता था, ऐसा चमत्कार कभी भी लोगों ने नहीं देखे थे। तो ये अभी चेले लोग गए, ये सुनकर सब चमत्कार की चीज, सब अच्छाई यीशु मसीह की सुनकर ये लोग अभी निकले। फिर तुम क्या देखने गए थे? देखो, जो कोमल वस्त्र पहनाते हैं वो राजा भवनों में रहते हैं। तो फिर क्यों गए थे? क्या किसी भविष्यद्वक्ता को देखने को? हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ, बारन भविष्यद्वक्ता से भी बड़े को। ये वही है जिसकी विषय में लिखा है कि देख, मैं अपने दूत को तेरे आगे भेजता हूँ, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तैयार करेगा। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो स्त्रियों से जन्मे है, उनमें से YOOHANNA BAPAATISMA देने वालों से कोई बड़ा नहीं हुआ, पर जो स्वर्ग की राज्य में छोटे से छोटा है वह उससे बड़ा है। YOOHANNA BAPAATISMA देने वाले के दिनों से अब तक स्वर्ग की राज पर जोर होता रहा है और बलावल उस छीन लेते हैं। यूहन्ना तक सारा भविष्यद्वक्ता और विश्ववास्ता यशवस्ता भविष्यद्वक्ते कराते रहे। और चाहो तो मानो, आलिया आलिया जो आने वाला था वह यही है, यही है जिसकी सुनने की कान हो वह सुन ले। तो इधर यीशु मसीह लोगों को बोलने लगा कि ये जो यूहन्ना है वो यीशु मसीह का खबर लोगों से बोलने के लिए आखिरी विश्वद्वाता इस दुनिया पर स्वर्ग पिता ने भेजा था। तो जितने भी स्वर्गद्वाता इस दुनिया में आए थे, यीशु मसीह के पहले आखिरी वाला यूहन्ना है। उसके बाद स्वर्गदूत और विश्वद्वाता भेजने को कुछ भी जरूरत नहीं पड़ा स्वर्ग पिता को, क्योंकि सब कामा यीशु मसीह ने खत्म कर छोड़ा और कुछ भी संदेश किसी भी इंसान को देने की जरूरत नहीं है यीशु मसीह के बाद। इसलिए आखिरी संदेश देने को भेजा था कि रास्ते बोले तो मार्ग ठीक करे, साफ करे यीशु मसीह का प्रचार के लिए। लोगों का मन में डाले कि अभी परमेश्वर दुनिया में आने वाला है, जो लोग इंतजार कर रहे थे वो मसीहा आने वाला है। तो इसलिए आखिरी इस दुनिया में जो विश्वद्वाता भेजा था उसका नाम है YOOHANNA BAPAATISMA.
तो ये हमको अच्छी तरह से दिमाग में रखना है, हर रोज ये दिमाग में लड़ाने का है कि हमको अभी कोई संदेश लेके नहीं आएगा। यीशु मसीह आके तेरे बाजू में बैठकर तेरे को नहीं बोलेगा कि आप पवित्र बन जाए, नहीं, सब कुछ संदेश यीशु मसीह बोलकर छोड़कर गया। परमेश्वर का जिंदा शब्द ये है बाइबल। और कुछ भी आप परमेश्वर से या स्वर्ग पिता से कुछ भी चीज़ आएगा करके ये इसमें गलत फहमी में नहीं रहने का। सब कुछ भूल जाओ कि स्वर्गदूत आएगा और कोई भी आएगा यीशु मसीह की तरफ से, स्वर्ग पिता की तरफ से। सबको इस दुनिया में स्वर्ग पिता भेजता है, यीशु मसीह और पवित्र आत्मा की तरफ से। दुनिया में हर चीज होती है सिर्फ स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा तीनों मिलकर करते हैं। एक भी चीज ऐसी नहीं है कि एक ही सिर्फ स्वर्ग पिता ही करेगा, नहीं, अकेला नहीं करेगा, तीनों साथ में मिलकर करते हैं। जब भी दुनिया बनाया, सब चीज़ें बनाए, इंसान को भी बनाते हैं, आज भी बनाते हैं, सब चीज़ एक एक जो चीज़ बनती है, बढ़ती है, सबको परमेश्वर बनाता है। हर इंसान को स्वर्ग पिता बनाता है साथ में लेकर यीशु मसीह और पवित्र आत्मा। तो कोई भी इंसान जो बोलेगा कि मैं यीशु मसीह को नहीं मानता, मैं इसको पवित्र आत्मा को नहीं मानता, ऐसा कोई बोलेगा तो वो बड़ा का बड़ा पागल है, वो पागलपन करता है। बाइबल में लिखा है, फूल करके लिखा है अंग्रेजी में, और यीशु मसीह ने बहुत जगह पे लिखा है, गूगल पे मार के देख ले कि स्वर्ग में कोई नहीं जाएगा, सिर्फ मैं ये रास्ता है। और एक जगह में लिखा है, देख ले गूगल पे मार के। कोई भी प्रार्थना करने का है, कुछ भी आपको स्वर्ग पिता को कुछ भी प्रार्थना आपको करने का है तो लिखा है कि आत्मा बोले तो पवित्र आत्मा और यीशु को लेके, दोनों को साथ में लेके प्रार्थना करने का है। यीशु मसीह बोले तो सत्य। अंग्रेजी में ऐसा होता है, those who worship the Father must worship in spirit and in truth. Spirit बोले तो पवित्र आत्मा, ट्रूथ बोले तो यीशु मसीह। तो दोनों का नाम लिएला बगैर कोई भी प्रार्थना स्वर्ग पिता नहीं सुनेगा। तो इधर हमको क्या मिलता है कि यूहन्ना का इस दुनिया में भेजने का, YOOHANNA BAPAATISMA को इस दुनिया में भेजने का मकसद था, ये आखिरी स्वर्ग दुआ, सर आखिरी विश्व दुआ था इस दुनिया में भेजने का, परमेश्वर का बोले तो स्वर्ग पिता का कार्य था। ये YOOHANNA BAPAATISMA यीशु मसीह के बारे में, यीशु मसीह का आने का प्रचार करे, लोगों का मन ये दुनिया से हटाकर सत्य में, सच में परमेश्वर पर लेके आने के लिए ये YOOHANNA BAPAATISMA बोल रहा था। तो उसके पीछे और उसके बाद कोई भी स्वर्ग दुआता या विश्व दुआता नहीं भेजा स्वर्ग पिता ने, क्योंकि उसके साथ ही छः महीने के बाद यीशु मसीह को इस दुनिया में भेज दिया। तो अभी संदेश वंदेश जो भी कोई बोलेगा, कोई आया करके यीशु मसीह के पीछे, उसके बाद में वो सब झूठे। आखिरी स्वर्ग दुआता और यीशु विश्व दुआता है ये YOOHANNA BAPAATISMA। उसके पीछे किसी का जरूरत नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने बोला मैं खुद आएगा दोबारा, मैं खुद आएगा और कोई किसी को नहीं भेजेगा, सिर्फ एक को भेजेगा, वो है पवित्र आत्मा, बस खलास। उसके बाद सब बंद हो गया, क्योंकि जो इंसान पवित्र बनता है उसके अंदर ही परमेश्वर रहता है। तीनों जान रहे थे पूरा परमेश्वर मेरे अंदर अभी है, वो आपके अंदर भी रहेगा जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा। पहली बार अगर आप ये स्टूडियो ये चैनल पर आया है, वीडियो पर आया है, तो वीडियो ख़त्म होने के बाद जल्द से जल्द डिस्क्रिप्शन में जा ले और पाँच दस मिनट में पवित्र कैथोलिक मेरे जैसा बन जा। मेरे को अभी आ, सिर्फ छः महीने हो गए हैं, तो आपको भी ये संदेश, ये मौका आपको अभी पवित्र आत्मा मेरी तरफ से दे रहा है। जो भी पवित्र कैथोलिक बोलता है वो पवित्र आत्मा बोलता है। और जब भी आप प्रार्थना करते हैं तो जो आप प्रार्थना करता है वो पवित्र आत्मा खुद करता है और आपको उसमें यीशु का नाम लेने का है और यीशु का नाम लेकर ये प्रार्थना आपको स्वर्ग पिता से मौजूद करने का है, स्वर्ग पिता को बोलने का है, स्वर्ग पिता से प्रार्थना करने का है यीशु मसीह का नाम लेके। और जो आप प्रार्थना करते हैं बोलता है वो पवित्र आत्मा बोलता है। जाके देख लो गूगल पे। Those who worship the Father must worship in spirit and in truth. Spirit बोले तो पवित्र आत्मा, जो मेरा अभी मुंह खोलकर मैं बात करता हूँ, ये प्रार्थना पवित्र आत्मा बोलता है। और मैं यीशु मसीह का नाम ले लेगा बीच में, तभी मैं प्रार्थना स्वर्ग पिता से करेगा। ये तरीका है प्रार्थना करने का। बिना इसका यीशु मसीह का नाम लेके प्रार्थना स्वर्ग पिता नहीं सुनेगा। ये परमेश्वर नहीं है, परमेश्वर ऐसा ही होता है। हर बात आपको यीशु मसीह का नाम लेके ही कहने का है स्वर्ग पिता को। और ये भी बात अभी आपकी स्वर्ग पिता को पहुंचेगा तभी जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा। आप पवित्र कैथोलिक नहीं बनेगा तो आपके अंदर पवित्र आत्मा नहीं रहेगी। पवित्र आत्मा नहीं रहेगी तो ये भी गायब है, यीशु मसीह भी गायब है और स्वर्ग पिता भी गायब है। आपके अंदर कोई भी नहीं है, सिर्फ शैतान आपके अंदर है। तो इसीलिए अगर आपको कोई प्रार्थना करने का है, कोई प्रचार करने का है, तो कैथोलिक को पहला पवित्र कैथोलिक बनने का, तभी आपके द्वारा आपके मुंह से जो शब्द निकलेगा वो पवित्र आत्मा का रहेगा।
तो ये है प्रार्थना करने का तरीका, इसको भूलना मत। जब तक आप पवित्र कैथोलिक नहीं बनेगा, सब प्रार्थना आपका पानी में जाएगा, एक भी प्रार्थना आपका स्वर्ग पिता से नहीं पहुंचेगा। इसीलिए हम कैथोलिक लोग परमेश्वर को छोड़ के मरियम सातों और क्रूस के पीछे भागे निकल पड़े हैं। जो भी ये पवित्र, जो भी हमारा कैथोलिक जो धर्म है वो सिर्फ धर्म नहीं है, ये हमारा रिश्ता है, हमारा प्यार है, हमारे आ, हमारा संबंध है परमेश्वर से, हमारा नाता है, बच्चों का नाता है हमारा परमेश्वर पिता से, स्वर्ग पिता से। तो हम पवित्र कैथोलिक जो है वो हम स्वर्ग पिता के बच्चे हैं। और जो भी पुराना करार में जो लिखा था वो सब सही हो गया यीशु मसीह आकर। YOOHANNA BAPAATISMA के बारे में भी विश्वदूता ने पहला बोला था, स्वर्ग पिता ने बोला था विश्वदूता के द्वारे से कि ये आएगा, यूहन्ना को भेजा जाएगा। और ग्यारह में लिखा है कि कि यूहन्ना से बड़ा कोई भी विश्वदूता इस दुनिया में नहीं आया है। लिखेला है, ग्यारह में लिखेला है, देख ले, बराबर पढ़ के देख ले। YOOHANNA BAPAATISMA देने वालों से कोई बड़ा नहीं हुआ, सब विश्वदूता से बड़ा विश्वदूता है YOOHANNA BAPAATISMA देने वाला।
जितने भी जितने भी विश्व जितने विश्वद्वाता YOOHANNA BAPAATISMA से पहले दुनिया में भेजे गए थे, कोई किसी अब्राहम ले ले, यूसुफ ले ले, कोई भी ले ले, जितने भी पुराना करार में जो पुराना करार जो लिखेला हुआ है वो सब जो विश्वद्वाता है उससे सबसे बड़े विश्वद्वाता है आ, हमारा YOOHANNA BAPAATISMA. उसके बाद में विश्वद्वाता आया ही नहीं। और SABSE BADHA आप पकड़ेंगे कौन बड़ा विश्वद्वाता है, कौन सबसे बड़ा विश्वद्वाता है आपको जानने का है तो इधर ग्यारह में मिलता है, अध्याय है ग्यारह, माती का ग्यारह ग्यारह। अच्छा है मन में रखने के लिए। कोई बोलेगा ये विश्वद्वाता बड़ा है, ये विश्वद्वाता अच्छा है, ये विश्वद्वाता ऐसा है, कुछ कोई भी नहीं है, सिर्फ YOOHANNA BAPAATISMA सबसे बड़ा है करके इधर लिखेला है। तो यीशु मसीह बोल रहा कि ये सच है, मैं तुमसे सच कहता हूँ। ग्यारह। तो हमको ये अच्छी तरह से ध्यान में रखने का है। कोई भी कुछ भी झूठ आपको फेंकेगा तो उसको ये ईंट का जवाब पत्थर से देना मांगता। यीशु मसीह सबको ईंट का जवाब पत्थर से दे रहा था। ऐसा होना मांगता हमारे कैथोलिक का, किसी को डरने का नहीं। हमको हमेशा के लिए स्वर्ग में जीने का है तो सत्य हमको हमेशा बोलने का है। बारह, YOOHANNA BAPAATISMA देने वाले की दिनों से अब तक स्वर्ग का राज्य पर जोर होता रहा है और बलावल उसे छीन लेते हैं। तो जब यीशु मसीह आया तब तब तक यीशु मसीह आने से पहले सब हजारों सालों से पूरा एक दुनिया बेकार खराब बिगड़ते आया। तो सब ये दुनिया खत्म खराब हो रहा था, दुनिया बहुत गंदी हो गई थी।
इसलिए स्वर्ग पिता ने यीशु मसीह को भेजना पड़ा इस दुनिया में लोगों को सत्य बोलने के लिए और लोगों को पापों की माफी दे देने के बाद स्वर्ग में दाखिल होने के लिए। और एक गंदी और बुरी और खतरनाक जो दुनिया बनाई थी लोगों ने, आ, उसके लिए विश्वद्वाता भेजे थे। लेकिन आखिरी विश्वद्वाता, SABSE BADHA विश्वद्वाता YOOHANNA BAPAATISMA को भेजा था कि सीधा सीधा लोगों को भेजने को कि अभी शैतान का वक्त खत्म हो गया, अभी हमको स्वर्ग इस दुनिया में जीने का है। एक स्वर्ग का ही जैसा जिंदगी, स्वर्ग जैसी जिंदगी हमको इस दुनिया में जीने का अभी वक्त आ गया है। यूहन्ना तक सारे विश्वद्वाता और विश्वासता भविष्यद्वातों ने कराते रहे, करते रहे। और चाहो तो मानो, आलिया जो आने वाला था वह आ ही है, वो यही है। चौदह में लिखा है कि कि आने वाला जो था वो यही है, आ, कि मैं ही है। आ, इधर यीशु मसीह ने बोला। तो यीशु मसीह ने बोला कि जिसके सुनने के कान हो वह सुन ले। तो यीशु मसीह इधर सीधा सीधा बोला कि आने वाला, दुनिया बचाने वाला आ, जो परमेश्वर भेजने वाला था वो मैं ही है। सोलह, मैं इस समय के लोगों के उपमा किससे दूं? वह उन बालकों के समान है जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, पुकार कर कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई और तुमने नाचे, हमने विलाप किया और तुमने चाटे नहीं पीटे।
अठारह, क्योंकि यूहन्ना ने, यूहन्ना कहता आया और पिता और ये कहते हैं कि उसमें दुष्ट आत्मा है। उन्नीस, मनुष्य का पुत्र कहता खाता पीता आया और वे कहते हैं कि देखो, पितो और पियाखड़ मनुष्य महासूल लेने वालों और पापियों का मित्रा पर ध्यान अपने कामों में सच्चे तराए गाए हैं। तो इधर लोग अभी सब उल्टा उल्टा सब कुछ बोल रहा था। यीशु मसीह को लोग बोल रहे थे कि ये पापियों के गिर जाता है, पापियों को साथ बैठकर ये खाना खाता है। तो लोग गलत बोलते थे कि इसमें विष दुआ था हमारा YOOHANNA BAPAATISMA के अंदर शैतान है, वो कुछ दारू वगैरह उसको पीने के लिए मना था स्वर्ग पिता की तरफ से, स्वर्ग से उसको मना था दारू ना पीने का। तो इसलिए उसको लोग बोलते थे कि इसके वो ये पागल है, इसके अंदर भूत है। और जब ये यीशु मसीह ये सब गंदे और ये झूठे लफंगे लोगों के लिए आया, उनके घर जाके खाने को बैठा, तो बोलते हैं कि ये पापियों का घर जाता है। तो कैसा भी लोगों को कुछ भी उल्टा बोलने का ही है। अच्छा इंसान था ये, बिल्कुल किसी को किसी के घर नहीं जाता था। कौन? YOOHANNA BAPAATISMA. फिर भी लोग बोलते थे ये पागल है। अभी यीशु मसीह लोगों को प्रचार करने को जाता है तो बोलता है ये गंदे पापे लोग, पापी लोगों के घर जाता है।
तो ये लोग सही नहीं थे, ये लोग कुछ भी बकते जा रहे थे। तो ऐसा ही अभी भी इस दुनिया में भी अभी भी यही चीज़ होती है कि बोलते हैं कहाँ लिखा है दिखा दो, यीशु मसीह परमेश्वर नहीं है, कहाँ लिखा है दिखा दो, यीशु मसीह क्रूस पर चढ़ा नहीं, उसको क्रूस पर मारा नहीं, ये वो सब झूठ ये लोग बोलते जा रहे हैं। जैसे यीशु मसीह आया था तभी बोलता था, यही अभी भी चालू ही है, क्योंकि आम कैथोलिक लोगों की गलती है, आम लोगों ने प्रचार करना, कैथोलिक लोग बाहर नहीं निकले क्योंकि कैथोलिक लोग पवित्र नहीं बने। ये सब यीशु मसीह के बारे में उल्टी सीधी बात, गलत बात लोग बोल रहे थे, लोग बोलते हैं अभी भी। यूट्यूब पर जाके देख लो कितना लोगों ने वीडियो चढ़ाया है कि यीशु मसीह परमेश्वर नहीं है, दिखा दे, ये दे, वो दे करके कितना वीडियो डाला है यूट्यूब पर, देख ले। ये सब लोग गलत बोलते हैं और इनको इनसे बात करने को, इनका जवाब, ये गलत जो बोलते हैं उनको जवाब देने को कैथोलिक पवित्र नहीं है। यीशु मसीह सब गलत लोगों को जवाब दे रहा था, मुंह तोड़कर ये ईंट का जवाब पत्थर से दे रहा था, सीधा सीधा दे रहा था यीशु मसीह। यीशु मसीह ने बहुत जगह जगहों पर लिखा है, डरो मत, मार के देख लो, गूगल पे मार के देख लो, डरो मत। और अब कब नहीं डरेंगे? जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेंगे तब आपके अंदर से, आपके मुंह से आ, बोलेगा परमेश्वर, आपसे, आपके मुंह से बोलेगा, पवित्र आत्मा आपके मुंह से बोलेगा। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया स्वर्ग पिता, शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, आमीन। अभी प्रार्थना करेंगे। स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, जो इंसान यूट्यूब लाइव पे है उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो लोग ये सुन रहा है उनको और उनका पूरा परिवार को कोविड बीमारी से बचा कर रख, कोविड बीमारी इनसे दूर रख, और सब कामा जो इनका बंद पड़ा है, मुश्किल है, वो सब कामा इनका करके दे। और कोई भी बीमारी ये लोगों के अंदर है, घर में है, सब इंसान की बीमारी निकाल दे, ख़त्म कर दे, सब तरफ से चंगाई ये लोगों को दे दे। और जो बिजनेस करता है उनका बिजनेस बढ़ा, और जो लोग नौकरी पे जाता है उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा, और नई नौकरी जो लोग ढूंढते हैं उनको बड़ा कंपनी में बड़ी पगार की नौकरी दे। और जो लोगों को अभी बैठा कर रखा है कोविड बीमारी की वजह से, उनका कंपनियां फिर से चालू कर कर पगार बढ़ाकर, पोस्ट बढ़ाकर इनको वापस से काम पे चढ़ा दे। और ये सब चंगाई ये लोगों के ज़िंदगी में ये चमत्कार देखने के बाद इस लोगों को पवित्र बनने को भी आपका मदद कर, आपका प्यार उनके ऊपर रख, आपकी कृपा ये लोगों को दे. आमीन.